Hello everyone, I welcome to my YouTube channel study with BHASKAR. तो मैं आज आप इस वीडियो में आपके साथ जो जीएस क्वेश्चंस जो कि आपका Dibrugarh यूनिवर्सिटी, Gauhati यूनिवर्सिटी, साथ ही साथ Bodoland University, याद रखिएगा ये तीनों यूनिवर्सिटी के B.Ed entrance आ रहे हैं, तो उसके रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो वीडियो अंत तक देखिएगा और ये सीरीज़ अच्छा लगे तो कमेंट कीजिएगा, मैं और भी सीरीज़ आपके लिए जितने भी सिलेबस से रिलेटेड आपको हेल्प होंगे उतने सारे क्वेश्चन मैं आपको लोग के साथ डिस्कस करूंगा। तो आप लोग कमेंट कीजिएगा कैसा लगता है सीरीज़। और सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। ओके, ये ये वीडियो मैं ला रहा हूँ तो आप अच्छे से देखिएगा। ओके, सबसे first question, first question, virus of bird flu is also known as, जो वायरस है बर्ड फ्लू का उसको क्या कहा जाता है? ओके, तो उसको कौन सा एक नाम दिया जाता है? ओके, तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर होगा option number C. Okay okay option number C is the right answer, H five N one. H five N one को एन वन वायरस जो कि इम्पोर्टेंट है, जो कि आपको बर्ड फ्लू कहा जाता है। ओके, याद रखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है H five N one, C C option. Okay, तो next question, the most abundant element in the earth crust is, so जो कि अर्थ क्रस्ट है हमारा, ओके, उसमें मोस्ट एबंडेंट जो कि एलिमेंट कौन सा पाया जाता है? ओके, तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर याद रखिएगा option number C oxygen. Okay, most abundant element पाया जाता है ऑक्सीजन। और यहाँ पे देखिए जब सबसे पहले मोस्ट मोस्ट then यहाँ पे देखिए मोस्ट एबंडेंट जो कि आपका जो मेटल है, याद रखिएगा मोस्ट एबंडेंट मेटल जो पाया जाता है, ओके, उसको कहा जाता है क्या? उसको कहा जाता है आपका आ, आपका aluminium. Okay, aluminium most abundant metal. अगर मेटल आया है तो आप लिखिएगा एल्यूमिनियम, याद रखिए मेटल आया तो आप लिखिएगा एल्यूमिनियम। ओके, एल्यूमिनियम। अगर आपको एलिमेंट पूछा तो आप ऑक्सीजन लिखेंगे। ओके, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, आप ये नोट कीजिएगा। Okay, next question, Wangala festival is celebrated in which of the following state? Wangala festival जो कि काफ़ी फेमस फेस्टिवल है <clears throat> हमारे हमारे नॉर्थ ईस्ट का, तो कौन सा स्टेट में हम सेलिब्रेट करते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा आपका option number B Meghalaya. Okay, Meghalaya में ये सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, जो कि एक बहुत फेमस फेस्टिवल, याद रखिएगा। और अब मेघालय से रिलेटेड कुछ फैक्ट याद रखिएगा। मेघालय के सीएम का नाम है Conrad Sangma. Okay, Conrad Sangma. Okay, Conrad Sangma. Okay, याद रख, कोनार्ड सांगमा। और जो मेघालय में दो इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क है जिसको जिसको कहा जाता है आपका जो इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क है उसका नाम है आपका आ, जो कि नोकरेक एंड बालफाक्रम, याद रखिएगा Nokrek and Balphakram, Nokrek and Balphakram. Okay, ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क वहाँ पे पाए जाते हैं। और साथ ही साथ वहाँ पे वहाँ पे देखिए जो कि तीन ट्राइब है, गारो, खासी और जयंती, याद रखिएगा गारो, खासी एंड जयंतिया इंपॉर्टेंट है, Garo, Khasi and Jaintia tribe, Garo, Khasi and जो कि जयंतिया ट्राइब वहाँ पे पाया जाता है। ओके, याद रखिए Garo, Khasi and Jaintia. Okay, Garo, Khasi and Jaintia. Next question, और question number four, Hornbill festival is celebrated in which of the following state. Hornbill festival कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? ओके, तो इसका जो कि राइट आंसर होगा आपका option number, option number A, okay, Nagaland में सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, नागालैंड। और इनके सीएम का नाम क्या है नागालैंड का? नेफ्यू रियो। ओके, नेफ्यू रियो याद रखिएगा, Neiphiu Rio. Okay, very much important question, आप याद रखिए। Next question, dispute between the government of India and one more state can be heard by the Supreme Court of India under its, जो जो डिस्प्यूट है जो सुप्रीम कोर्ट और जो एक स्टेट और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट का, जैसे आपका एग्जांपल लीजिए, जैसे हमारे मेघालय और जैसे असम के बीच में कुछ कुछ डिस्प्यूट हुआ, अगर वो सुप्रीम कोर्ट में जाएगा तो उस जो सुप्रीम कोर्ट जुरिडिक्शन करेगा उस जुरिडिक्शन क्या कहा जाता है? तो याद रखें original jurisdiction. Okay, option number A is the right answer, original jurisdiction. Okay, याद रखिएगा option number A is the right answer. Next question, what is correct chronological sequence of the following event. इसका जो करेक्ट क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस क्या होगा? तो सबसे पहले क्या, सबसे पहले आप याद रखिएगा, तो यहाँ पे देखिए जो कि स्वदेशी मूवमेंट, ओके, स्वदेशी मूवमेंट हुआ था आपका नाइनटीन, ओके, नाइनटीन जीरो फाइव में, याद रखें नाइनटीन जीरो फाइव। और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हुआ था आपका नाइनटीन, जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट वो हुआ था आपका नाइनटीन ट्वेंटी में। ओके, उसके बाद देखिए सिविल, जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुआ था आपका नाइनटीन फोर्टी टू में। ओके, नाइनटीन फोर्टी टू में, और सॉरी जो क्वाइट इंडिया मूवमेंट हुआ था नाइनटीन फोर्टी टू और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुआ था नाइनटीन थर्टी में। ओके, नाइनटीन थर्टी में। तो इसका जो जो करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, बी, उसके बाद D and C. Okay, A B and D C, option number B is the right answer. Okay, B is the right answer, very much important, note it down. Okay, next question, question number seven, Indian Independence Act 1947 came into force. जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट था, ओके, वो वो कब फोर्स में आया था, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 18 जुलाई 1947। तभी भारत स्वाधीन के टाइम में कौन थे हमारे जो गवर्नर जनरल? तो Lord Mountbatten. Okay, Lord Mountbatten, याद रखिएगा माउंट बेटन। और हमारे जो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कौन थे? Jawaharlal Nehru. This is also important question. और, और एक क्वेश्चन याद रखिएगा जो कि 2020 के जो बीएड में आया था Gauhati यूनिवर्सिटी के, जो भारत के जो सबसे पहले फॉरेन मिनिस्टर कौन थे? तो सबसे पहले फॉरेन मिनिस्टर कौन थे? हमारे जवाहरलाल नेहरू ही थे, याद रखिएगा। Jawaharlal Nehru was the first Jawaharlal Nehru foreign minister थे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका question number eight, which of the following is a male part of a flower. Flower का जो कि मेल पार्ट को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है आपका स्टेमेन। ओके, स्टेमेन।
तो इसका जो कि राइट आंसर होगा आपका, तो याद रखिए इसका राइट आंसर होगा आपका option number A stamen. Okay, stamen, okay stamen male part होगा और जो कि आपका पिस्टल जो है पिस्टल वो फीमेल पार्ट होगा, पिस्टल फीमेल पार्ट है, याद रखिएगा, very much important. Stamen is the male part, pistil is the female part. Okay, next question, question number 9। Okay, right to privacy under which of the following article of Indian constitution. Right to privacy जो है वो कौन सा आर्टिकल में तहत आता है? तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर होगा option number D 21। Okay, right to right to privacy is under the article 21। Next question, okay very much important, आपका question number 10, what are the dimension of H D I, जो कि एच डी आई जो कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, जो कि कौन, ये कौन पब्लिश करता है आपका ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो, जो पब्लिश किया जाता है आपका यू एन डी पी द्वारा। Okay, United Nation Development Programme, याद रखिए यू एन डी पी द्वारा इसको इनो जो कि इसको पब्लिश किया जाता है। ओके, जो कि यूएन का एक बॉडी यू एन डी पी, और याद रखिए यू एन डी पी पब्लिश करता है। और एच डी आई को सबसे पहले जो कि किसने स्टार्ट किया था, तो आप याद रखिएगा एच डी आई को स्टार्ट किया था आपका जो कि महबूब उल हक, जो पाकिस्तान के इकोनॉमिस्ट है महबूब उल हक, उन्होंने द्वारा पब्लिश किया जाता है। ओके, महबूब उल हक, याद रखिएगा महबूब उल हक द्वारा ये पब्लिश किया जाता है। तो इसमें जो कि क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि यहाँ पे कितने, यहाँ पे क्या क्या जो डायमेंशन लिया जाता है, तो इसको याद रखिएगा, वेरी मच इंपॉर्टेंट। इसमें लिया जाता है आपका जो कि पार कैपिटा इनकम, ओके, उसके बाद आपका हेल्थ केयर और आपका monthly care. Option number B is the right answer. Monthly income और आपका हेल्थ केयर और per capita income, option number B is the right answer. Next question, okay, अगर कोई गलत हुआ तो आप प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। Option number B, GST came into force, GST कब फोर्स में आया था, याद रखिएगा वन जुलाई नाइनटी टू थाउजेंड सेवनटीन फोर्स में आया था। Okay, one July two thousand seventeen, okay, याद रखिएगा, very much important. Next question, जो जीएसटी मॉडल है इंडिया का कहाँ से लिया जाता है आपका, क्योंकि आपका होगा आपका राइट आंसर होगा आपका कनाडा मॉडल। ओके, कनाडा से लिया जाता है, Canada. Next question, the rolling plan concept in national planning was introduced by, rolling plan का कॉन्सेप्ट किसने स्टार्ट किया था, याद रखिएगा जनता पार्टी गवर्नमेंट। ओके, जो कि मोरारजी देसाई इसके प्राइम मिनिस्टर थे, याद रखिएगा PM Morarji Desai. Okay, next question, length of Bhupen Hazarika Setu, Bhupen Hazarika Setu का लेंथ कितना है, तो याद रखिए option number B is the right answer, 9.15। Okay, और ये किस रिवर के ऊपर है, लोहित रिवर। ओके, याद रखिए लोहित लोहित के ऊपर है, लोहित रिवर के ऊपर है, याद रखिएगा। तो ये थे और ये थे questions. Thank you for watching, do subscribe my channel, मैं ऐसे आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो प्रोवाइड करता रहता हूँ।